पुद्धी के सामी गड़ना जादेना हमको बुद्धी ग्यान भूल छूक ना होने पाए किसी का ना होए अपमान सीमा है दर सचन का आलहा करते हैं हम आज बखान पाकिस्तान से आई सीमा बना रस्ता है क्यों आसान जब की भारत की सरहद पर आ नहीं सकता हर लिसान इस पर थोड़ा अमल करें हम सोचो इस पर करके ज्यान पेम महुबत एक तरफ है एक तरफ है मुल्क किसान जागो मेरे देस बासियों जागो देस के नौजवान जागो मेरे देस बासियों जागो मेरे देस बासियों जागो देस के नौजवान सीमा है दर और सचन की कैसे हुई जान पहचान सीमा चार बच्चों की अम्मा मुल्क है इसका पाकिस्तान सचिन मीना तो भारत का बिलकुल साधारण इनसान पच्ची साल उमर है इसकी इसको हम कहेंगे जवान तीस साल के लगभग लगभग सीमा की आई हूलो मान उमर में इससे इतनी बड़ी है सचन छिड़कता जिस पर जान सीमा ने क्या कर दिया ज्यादू महक गए इसके अर्मान सरहद पारकीन की महबद लगी है पहुचान नुकसान सरहद पारकीन की महबद सरहद पारकीन की महबद लगी है पहुचान नुकसान जब से टीबी मॉबाइल पर आए दौनों के समचार गली गली में इनकी चर्चा प्रेम का गर्म हुआ बाजार नजर किसी से लग सकती है किसी से हो सकता है त्यार एज लिमिट की नहीं प्रोबलम बिना मिले होता है जहार इंटरनेट का युग है ये तो नेक पर हो जाता दीदार सूरत देखी फिदा हो गए तरदिया उस पर जाननिसार सचाई का पता चलाना बिगड गै लाखों परिवार सीमा पाकिस्तान की ठीटो जागी भारत की सरकार सीमा पाकिस्तान की ठीटो सीमा पाकिस्तान की धीदो जागी भारत की सरकार खोजबीन से पता चला है खड़े हुए भारत के कान बोजासूस भी हो सकती है रहना होगा साबधान किसी एक एजेंट के जर्ये आप आई मों हिंदुस्तान चार चार बच्चों को लेकर आना नहीं बहुत आसान सीमा और सचन की नजरें कैसे मिली करते हैं बात दो हजार उन्नीस में सुन लो कोरोना के गुरे हालात हर कोई घर में ही रहता सारा दिन और सारी रात मोबाइल में बिजी सचन था मिली महबत की सोगात मोबाइल में बिजी सचन था मोबाइल में बिजी सचन था मिली महबत की सोगात पबजी गैम खेलते दोनों घंटों घंटों ये बते आएं मोबाइल पर दोनों नहीं प्यार का ही जहार कराएं सचन तो आखिर बिन ब्याहा था इसका तड़ अपना उच्द कहाएं सीमा तो बच्चों बाली थी फिर का है को फिसली जाएं सचन नहीं पैसे वाला है पड़ा लिखा भी जादा नाएं हटा कटा हैंड संभी सचन मीडा ना कहलाएं इससे सुन्दर सीमा है दर फिर क्यों इस पर फिसली जाएं सोचों सब की साजिस है ये सूचों सब की साजिस है ये सोचों सब की साजिस है ये प्रेम कहानी पच्चिस है ये सीमा ने ये सोचा होगा मामूली तो सचन कहा है उसके घर पर बिना खोफ के देगी सालों यहां बिताएं अपने मिसन को करेगी पूरा फिर वो वापस लोटी जाएं मगर अचानक जाच हो गई सीमा है दर गई घबराएं और बात ये गोर करें हम सचन में क्या है खास कहाँ है कोरोना की पन भी महबत आगे अपना रंग दिखाएं दो हजार इक्तिस में दोनों ये जहार किये बत लाएं ये प्रेमी दीवाने हो गए जुदा न होंगे कसमे खाएं ये प्रेमी दीवाने हो गए ये प्रेमी दीवाने हो गए जुदा न होंगे कसमे खाएं दो हजार इसकी सुन लो खास बात एक कैलाएं इसी साल के मार्च महीना दोनों साधी लिए रचाएं पसपतिनात हसिव का मंदिर जो नेपाल देश में आएं उस मंदिर में इन दोनों ने साधी अपनी लिए रचाएं मान साक्षी सिव भोले को इक दूजे के हुए काएं हिंदू रीत नियम से इनने दिया है बरमाला पेनाएं सिंदू प्रांत की रहने वाली सीमा है दर है कहलाएं ये गंभीर बिसे है भाईया यहाँ सिंद से कैसे आएं ये गंभीर बिसे है भाईया सिंद से कैसे आएं सचिन काने पाल पहुचना अडचन की ना बात कहा है सिंद से वो तो चली अकेली बच्चों को भी संग में लाएं इसके पास में बीजा नहीं है फिर भी ये तो डरती ना आएं खिची आई है मिसन को करने जाल प्रेम का रही बिचाएं दिली में नोए डामें तो पेमी सचन रहता बत लाएं उसे सचन जब घर में लाया उसियां घर के लोग मनाएं रूप रंग देखा सी मा का उसे लियां सबने अपनाएं सचन के पर जन गाव निवासी दोनों पर हैं पेम जताएं सचन के पर जन गाव निवासी सचन के पर जन गाव निवासी दोनों पर हैं पेम लुटाएं इन दोनों की फेम कहानी रही किसी में आग लगाए भारत के हिंदू भाई तो दूलो ना इसके रहे बढ़ाए ना मुसलिम से रखे बुराई सब पर अपना पेम लटाएं नहीं किसी से नवरत करते सीमा है दर को अपनाएं जाच कराना बहुत जरूरी क्या सच्चाई सामने आए नहीं भरो सा पाक प्य हमको धोके वाजी करता जाएं ऐसी मिसाले बहुत मिलेंगी कितने तुम को नाम गिनाएं गद्दारी जब किया नहीं है यकिन पाकिस्तान पेनाएं गद्दारी जब किया नहीं है कटारी जब किया नहीं है यकिन पाकिस्तान पेनाए कुछ दिल से जो चर्चा में है पाकिस्तान की घट न बताए जब से सीमा भैदर आई लिया सकिन से साधी बनाए दुस दिल से तो पाकिस्तान में संकट हिंदू का बढ़ जाए हिंदू पे कहीं हमले होते कहीं पे मंदिर रहे गिराए खत्रा है कहीं राज न खोले भारत पर दबाब बनाए सीमा है दर पापस जाए जुगत वो अपनी रहा बिढाए नौजवान भारत के सुन लो ऐसी गलती मत दोरा एक छाया अमरत करकी रचना